हाई गाईज वेल्कम टु यूर ब्राइंड न्यू सेशन आफ कॉरेंट फेयर्स आज की पारीक है तीन जुलाई 2021 हमारे दो चैनल्स हैं पिनैकल और फ्रेंडियर आएस और अगर अभी तक आपने इस चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और यह सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बज़े वेलेबल हो जाता है साथी साथ फॉर डेली वीडियो पीडियाफ एंड मंतली मैगजीन आप मैं टेलीग्राम हैंडल्स प्रेंटियर आएस और से सिजल पनेकल ओनलाइन को जोईन जरूर करें स्टार् संदीप मिश्रा और दूसरा पूचा था कि दूनिया के सबसे कम उम्र के शत्रण्ज ग्रैंड मास्टर कॉन बने हैं तो इसका सही जवाब था अभी मन्यू मिश्रा स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेस्टिन देखो आज के सेशन का विश्यो स्वासे संगठन दवारा के स मैंकर स्टेश को मलेरिया मुगत गोशिद किया गया है तो सही जवाब सेच reborn explain note तो मैं को मिटाने के सतर साल के परियस के बाद今天 jillon 2 ud किस और दुवारा चीन को मैंति प्रमानित किया गया था चीन इनने 1940 के दशक में सलाना मलेरिया के 30 मिलियन मामले दर्ज किये थे लेकिन लगातार 4 वर्षों तक कोई स्वधेशी मामला सामने नहीं आया है जिन राष्टों ने मलेरिया के कम से कम लगातार 3 वर्षों के 0 स्वधेशी मामलों को हासिल किया है वे मलेरिया मुक्त सिती के डब में अल्जीरिया और अर्जेंटीना और दोहजार अठारा में परागवे और उस्बेकिस्तान थे बात करें यहां पर पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की तो इसी कैपिटल है बीजिंग करंसी है जैन मिन भी नेक्स्ट पैस्ट देखो भारते वायु सेना के नए हैं तो इसका सई जवाब है और बी एर मार्शल विवेक राम चौधरी तो एर मार्शल विवेक राम चौधरी ने गुरुवार को भारते वायु सेना के नए उप्रमुख यानि वाइस चीफ का पदभर भ्रहन किया उन्होंने एर मार्शल हरजीर सिंग अरोडा की जगा ली है एर मार्शल चौधरी वर्तमान में भारती वायु सेना की पस्चिमी वायु कमान यानि वेस्टन एर कमांड के कमांडर इंचीफ के रूप में कारयत है यानि तस्वीर में देखिए इस कमांड के पास समवेदन शी लग्दाक शेत्र के साथ साथ उत्तर भारत के अन्य हिस भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड तो भारतियन और सेना ने कृतिम भुधी मतता यानि ए आई, क्वांटम कंप्यूटिंग और रोबोटिक से जुड़ी उभरती प्रदियोगी की विक्सित करने के लिए भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड के साथ एक समझाते पर एक टेकनलोजी इनक्यूबेशन फोरम रचनात्मक सोच तथा उबरती प्रदियोगी की विक्सित करने के दिशा में भारती नौसेना और भारत एलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड के सहित्ति कोन को साजह करता है नेक्स्ट क्वेस्टन देखो तोक्यो अलंपिक 2021 क्वालिफाय करने वाली भारत की पहली महीला तराक कौन बनी है तो बबारती महीला तराक माना पटेल को भी तोक्यो अलंपिक का टिकट मिल गया है भारतिय तराकी महासंग के अनुसार माना की विश्वी दले कोटा से टोक्यो लंपिक में भागेदारी के पुष्टी हो गई है जोने तस्वीर में देखिए माना टोक्यो खेलों में 100 मीटर बैक स्टोक में भाग लेगी वह इन खेलों के लिए क्वालिफाय करने वाली तीसरी भारतिय तराक है किस राजय सरकार के अरुन जेटली राष्टे बित्य प्रबंदन संस्थान ने AI और उभरती प्रोदियोगिकियों के उत्तु प्रिष्टता केंद्र के निर्मान के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ एक समझोता गया अपन प्रसाक्षर किये हैं तो इसके सही जवाब हो ऑप्ष्ट नमबर डी हर्याना तो अरुन जेटली नैशनल इंसिट्यूट और फानेशल मैनेजमेंट और माइक्रोसॉफ्ट ने एक मसौदा पत्र प्रसाक्षर किये हैं इस से नया रूप देने के लिए साज़दारी से क्लाउड और उभरती प्रद्योगी क्योंकि भूमिका का पता लगाने का प्रयास किया जाएगा इसके थैट माइक्रोसॉफ्ट प्रद्योगी की उपकरन और संसाधन प्रदान करेगा सरकारी अधिकारी को कुशल बनाएगा औ भारतीन और संस्यना सगरत इसी में सव में किस देश के साथ सेने अभ्यास कीया है यह उप्शन अंबर बी दक्षिन और कोरिया यानी तो बढ़की और सेना के स्वादेशी एंटी सब्मरीन वार्फियर कॉर्वेट इनस किलतान ने पूर्वी चीन सागर में एक दक्षिन कोरियाई पोत के साथ एक सैने अभ्यास किया है इस अभ्यास को देश्य दोनों नौसेनाओं के बीच पारस परिक्ता यानी रेसिप्रो सीटी को बढ़ाना और सर्मोतम प्रताओं के अदान प्रदान की सुविधा प्रदान करना था बात करें यहाँ पर साथ पोरिया की तो इसी कैपिटल है सी ओल करंसी है साथ पोरियन वॉन नेक्स्ट क्वेस्टन देखो किस राज्य केंदेशासित प्रदेश ने महिला उद्मियता का समर्थन करने के लिए कारे करम हौसला इंस्पारिंग हर ग्रोथ लाँच किया है तो इसका सही जवाब हो ऑप्शनमबर सी जम्मू और कश्मीर तो जम्मू और कश्मीर के उपराज्य पाल मनोज सिन्हा ने केंदेशासित प्रदेश में महिला उद्मियता को उद्प्रेडित करने के लिए एक व्यापक कारे करम हौसला इंस्पारिंग हर ग्रोथ लाँच किया है हाल ही मत जम्मू कश्मीर के मुखे सचीव अरुन कुमार महता ने अपने मुख्यालेय में SDRF की पहली पटैलियन की 24-7 मांसिक स्वास्ते हेल्प लाइन सुकून का उद्घाटन किया बात करें हैं आपर जमू और कश्मीर की तो इसके लेटनेंट गवर्णर है मनूज सिनहा लगदाग के लेटनेंट गवर्णर है आर के माथूर नेक्ट पैसन देखो केंद्रे मंत्री शी नरेंडरे सिंग तोमर ने फसल बीमा सप्ता के दुरान फसल बीमा जागुता अभ्यान का शुभरम किया फसल बीमा सप्ता कब से कब तक आयुजित किया जा रहा है तो इसका सई जवाब हो ऑप्शन नमबर बी एक जुलाई 2021 से साथ जुलाई 2021 तो केंद्रे क्रिशेव किसान कल्यान मंत्री नरेंडरे सिंग तोमर ने हार ही में फसल बीमा योजना जागुता अभ्यान के शुरुआत की देश के अजादी की 75 वर्षगांट के अफसर पर केंद्रे सरकार की अजादी का अम्रित महतसव पहल के तहत इ गई इस अफसर पर जागुता अभ्यान चलाया गया है फसल भीमा योजना को देशेव प्रतिय किसान को सुरक्षा कवश प्रदान करना है उन्होंने यह भी घोशना की किस योजना ने अब तक किसानों को 95,000 क्रोड रुपे के दावों का भुपतान किया है यहां पर एक्स सबसे बड़ा राज्य है जो पिछले कुछ वर्षों से बागवानिक शेत्र में तेजी से विविद्धा ला रहा है यह देश में सब्जियों का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक और फलो का पांचवा सबसे बड़ा उत्पादक है नेक्स्ट पेस्ट देखो ग्लोबल स्टार्टप एको सिस्टम इंडेक्स 2020 में 600 देशों में भारत 20 स्थान पर है देश 2019 में स्टार्वे स्थान पर था जिसके बाद यह छेसता नीचे गिर कर 2020 में 23 स्थान पर रहा रिपोर्ट के अनुसार भारत को अपने स्टार्टप परिस्तिती की तंत्र को और मजबूत कर करने के लिए अपने बुन्यादी धांचे और इंटरनेट की गती को बहतर बनाने की जरूरत है पिछले साल के तरह इस साल भी अमेरिका यूके इसराइल कैनेडा और जर्मनी शीष पांच स्थानों पर हैं नेक्स्ट देखो कौनसा पेरालिंपियन टोक्यो पेरालिंपिक म भारत का धोजवाहक होगा तो इसका सही जवाब हो ऑप्शन इबर ए मरियपन थंगा वेलू तो रियो स्वरन पदक विजेता पुर्शो के हाई जंपर मरियपन थंगा वेलू को 25 अगस्त से 5 सितंबर तक होने वाले तोक्यो पर अलिंपिक में भारत के धोजवाहक के कप्त और टोक्यो पर अलंपिक खेलो के लिए क्वालिफाय किया जाजहर्या ने 2016 रियो अलंपिक में 63.97 मीटर दूर भाला फेंकर गोल्ड मेडल जीता था बात कर लेते हैं आज के सेशन के कोई समरी की तो डव्यो एचो ने चाइना को मलेरिया फ्री घोशिक कर दिया है इंडिय मार्शल विवेक राम चौधरी इंडिया नेवी ने आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के लिए भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड के साथ एक पैक्ट साइन किया है तोक्यो उलंपिक 2021 क्वालिफाय करने वाली इंडिया की पहली फीमेल स्विमर बनी है माना पतेल हर्याना क अरुन जेटली नैशनल इंस्टिउट आफ फानेशल मैनेजमेंट ने AI के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ एक M.O.U. साइन किया है इंडिया नेवी ने इस्ट चाइना सी में साउथ कोरिया के साथ सेन्य अभ्यास किया विमन एंटेप्रेनियोर्शिप प्रोग्राम होसला इंस्पाइरिंग हर ग्रोथ जमू एंड कश्मीर में लॉंच किया गया क्रॉप इंशॉरंस वी 21 जुलाई 2020 से 7 जुलाई 2020 तक मनाया जा रहा है ग्लोबल स्टार्टप इकोसिस्टेम इंडेक्स 2020 में इंडिया का रैंक है 20 और टोक्यो पेरलिंपिक्स में इंडिया के फ्लै उसेना के नए उप्रमुकॉन बने हैं इन दोनों क्वेस्टिस का आंसर आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर करना है और अगर अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा साथ ही साथ इस बेल आइ क्वेकेशन आपको मिल सके हमारे दोनों वेब साइट और टेलीग्राम हांडल्स को जोइन जरूर करना है थैंक्यू सो मच